हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों देखिए, मेरे पास एक बत्तीस इंच का एलईडी टीवी दोस्तों रिपेयरिंग होने के लिए आया है। और दोस्तों कस्टमर का कहना है कि ये जो है ज़ोर से ब्लास्ट किया था। तो चलिए दोस्तों इसमें जो है पावर इन करते हैं और देखते हैं दोस्तों इसमें जो है क्या फॉल्ट है। तो दोस्तों देखिए, मैं इसमें जो है पावर इन कर चुका हूँ। तो दोस्तों देखिए, हमारा जो है स्टैंड बाई लाइट इसमें जो है नहीं जल रहा है। दोस्तों लगता है ये जो है हमारा डेड हो गया है। तो चलिए दोस्तों इसको जो है ओपन करेंगे और दोस्तों स्टेप बाय स्टेप किस प्रकार से दोस्तों रिपेयरिंग करते हैं सारा प्रोसेस आपके साथ जो है शेयर करूंगा। तो दोस्तों वीडियो में जो है लास्ट तक बनी रहिएगा। चलिए दोस्तों इसको जो है ओपन करते हैं और आप लोग को जो है दिखाता हूँ इसका जो है क्या कंडीशन है। तो दोस्तों देखिए, मैं इसका जो है पीसीबी को ओपन कर चुका हूँ और दोस्तों देखने पर तो दोस्तों ऐसा लग रहा है कि ये हमारा जो है शायद रिपेयरिंग होगा, क्योंकि दोस्तों देखिए हमारा जो है मेन फिल्टर कैपेसिटर भी दोस्तों खुला हुआ है और सेकेंडरी साइड का देखिए ये वाला भी। और दोस्तों देखिए हमारा जो है ब्रिज रेक्टिफायर भी ख़राब हो चुका है और हमारा जो है जो एसी फिल्टर दोस्तों वो भी ख़राब हो चुका है। चलिए इसको जो है ओपन करते हैं। तो दोस्तों देखिए इसमें जो जितना भी कंपोनेंट दोस्तों ख़राब हो चुका था उसको जो है मैं जो है रिमूव कर चुका हूँ। देखिए यहाँ पे जो है फिल्टर जो है हमारा ख़राब हो चुका था, ब्रिज रेक्टिफायर। और दोस्तों देखिए हमारा जो है मेन फिल्टर कैपेसिटर दोस्तों वो भी हमारा जो है ख़राब हो चुका था। और दोस्तों देखिए सेकेंडरी साइड का एक सोलह वोल्ट का दोस्तों हमारा जो है कैपेसिटर था हंड्रेड माइक्रोफैराड का दोस्तों वो भी हमारा जो है ख़राब हो चुका था। तो चलिए दोस्तों इसको जो है कंपोनेंट को लगाने से पहले दोस्तों एक बार जो है बारह वोल्ट सप्लाई देकर जो है चेक करेंगे इसको। तो दोस्तों देखिए मैं बारह वोल्ट के जो है सप्लाई को दोस्तों मीटर से कनेक्ट कर चुका हूं। और दोस्तों देखिए ये वाला जो है हमारा जो है सप्लाई जाएगा बारह वोल्टेज। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे स्टैंड बाई लाइट पे जो है फोकस कीजिएगा। चलिए मैं इसको जो है टच करता हूँ। तो दोस्तों देखिए मैं इसको जो है टच कर रहा हूँ तो दोस्तों हमारा जो है स्टैंड बाई लाइट जो है प्रॉपर ग्लो हो रहा है। इसका मतलब है दोस्तों हमारा जो है सेकेंडरी साइड में दोस्तों कोई भी शॉर्टिंग नहीं है, हमारा जो है वोल्टेज प्रॉपर जो है इसमें जा रहा है। चलिए एक बार और दिखाता हूँ आप लोग को। दोस्तों देखिए इसमें जो है बारह वोल्टेज जो है सप्लाई देने पर हमारा जो है स्टैंड बाई लाइट दोस्तों प्रॉपर जो है ग्लो हो रहा है। और देखो दोस्तों देखिए सो थोड़े समय पश्चात ये हमारा जो है स्टैंड बाई रिलीज भी हो जा रहा है, जो कि जो ऑटो मोड पे जो है सेलेक्टेड है। तो दोस्तों कंपोनेंट लगाने से पहले आप जो है एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा। और दोस्तों उसके बाद ही जो है नया कंपोनेंट जो कि ख़राब हो चुका है दोस्तों उसकी जगह पे सेम कंपोनेंट और दोस्तों सेम वैल्यू का ही आप जो है कंपोनेंट उसमें जो है लगाइएगा। तो चलिए दोस्तों एक एक करके इसमें जो है लगाते हैं। दोस्तों फर्स्टली क्या करेंगे, देखिए हमारा जो कि सोलह वोल्टेज का जो है कैपेसिटर दोस्तों जो कि सेकेंडरी सेक्शन का है, देखिए इसको जो है मैं लगा चुका हूँ। दोस्तों सभी कंपोनेंट का जो है ऊपर साइड से लगा लेते हैं, फिर उसके बाद जो है सोल्डिंग करेंगे। दोस्तों देखिए ये हमारा जो है बैकलाइट सेक्शन के लिए तिरसठ वोल्ट हंड्रेड माइक्रोफैराड पे दोस्तों इसको जो है लगा देते हैं। चलिए दोस्तों देखिए दो कैपेसिटर इसमें जो है पैरेलली कनेक्टेड हैं, तो एक जो है ख़राब हो चुका था उसको भी दोस्तों मैं जो है लगा चुका हूँ। दोस्तों देखिए मेन फिल्टर कैपेसिटर भी हमारा जो है चार सौ वोल्ट का है दोस्तों, वो भी हमारा जो है फूल चुका था, मतलब जो है ख़राब हो चुका था, जो कि स्टोर नहीं कर पा रहा था, फिल्टर भी नहीं कर पा रहा था वोल्टेज को। तो दोस्तों देखिए इसको भी जो है प्रॉपर इसमें जो है लगा देंगे, सेम वैल्यू का ही जो है आपको लगाना है दोस्तों। अब दोस्तों चलिए इसमें जो है जो कि एसी वोल्टेज को दोस्तों फिल्टर करता है दोस्तों देखिए ये वाला देखिए दोस्तों ये वाला हमारा जो है जो कि एसी वोल्टेज को दोस्तों फ़िल्टर करके हमारा जो है ब्रिज रेक्टिफायर पे दोस्तों सप्लाई देता है, उसके लिए दोस्तों जाता है इसमें से सप्लाई। तो चलिए इसको भी जो है लगा देते हैं। और दोस्तों देखिए हमारा एक कंपोनेंट दोस्तों रह गया, जो कि देखिए ये वाला हमारा जो कि ब्रिज रेक्टिफायर दोस्तों वो भी जो है हमारा एसएमडी कंपोनेंट में है। तो चलिए इसमें जो है सोल्डरिंग करके आप लोग को जो है दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए फाइनली मैं इसमें जो है सोल्डरिंग कर चुका हूँ। और देखिए दोस्तों बैक साइड से भी हमारा जो है प्रॉपर जो है सोल्डरिंग हो चुका है हमारा जो है सभी कंपोनेंट। दोस्तों देखिए ये वाला हमारा जो है ब्रिज रेक्टिफायर, इसको भी जो है दोस्तों मैं जो है प्रॉपर सोल्डरिंग कर चुका हूँ। और देखिए दोस्तों सेकेंडरी साइड का दोस्तों मैंने जो है सभी कैपेसिटर को जो है प्रॉपर जो है इसमें जो है सोल्डरिंग कर चुका हूँ। अब दोस्तों चलिए क्या करेंगे, इसको जो है हम दोस्तों एक ट्रांसफार्मर से जो है सो देखिए हमारा जो है सप्लाई वोल्टेज बना के जो है निकाला हूँ सौ वोल्टेज का दोस्तों, उसमें जो है एक बार जो है टेस्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों देखिए हमारा स्टैंड बाई लाइट दोस्तों प्रॉपर ग्लो हो गया और देखिए स्टैंड बाई रिलीज भी हो गया, ठीक है। इसका मतलब है हमारा जो है पावर सप्लाई दोस्तों प्रॉपर ओके हो चुका है। चलिए इसमें जो है एसी इन करते हैं दोस्तों और हमारा जो है एक बार डिस्प्ले को भी दोस्तों चेक करते हैं। तो दोस्तों देखिए इसमें जो है एसी जो है इन कर चुका हूँ। अब देखिए दोस्तों हमारा जो है स्टैंड बाई लाइट प्रॉपर जो है ग्लो हो चुका है, देखिए ये वाला। अब चलिए दोस्तों डिस्प्ले भी जो है एक बार जो है चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों देखिए हमारा जो है डिस्प्ले भी प्रॉपर आ चुका है। और दोस्तों देखिए इसमें जो है कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं है। देखिए अभी टू जो है हमारा जो है सेलेक्ट हो चुका है, देखिए नो सिग्नल। दोस्तों कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं है और हमारा जो है कुछ भी लोड भी जो दोस्तों हमारा जो है सीरीज बल्ब नहीं शो कर रहा है, ठीक है इसमें। तो दोस्तों देखिए मैं इसको जो है पैकिंग कर चुका हूँ। चलिए एक बार दोस्तों पैक करने के बाद भी इसको जो है ऑन करके देखते हैं। उसके बाद दोस्तों इसमें जो है पिक्चर भी लगा के देखेंगे। तो दोस्तों देखिए इसमें जो है एसी इन कर चुका हूँ और देखिए हमारा जो है स्टैंड बाई लाइट भी दोस्तों प्रॉपर ग्लो हो चुका है। और देखिए दोस्तों हमारा जो है स्टैंड बाई रिलीज भी हो चुका और देखिए हमारा जो है प्रॉपर ब्लू कलर आ चुका है। चलिए दोस्तों इसमें जो है क्या करेंगे, एक बार दोस्तों हम जो है पिक्चर लगा के देखते हैं, ठीक है। तो दोस्तों देखिए मैं जो है डी टी एच था हमारा उसमें उस जगह पे जो है ला चुका हूँ। अब चलिए दोस्तों इसमें जो है पिक्चर लगा के देखते हैं एक बार। तो दोस्तों देखिए हमारा जो है प्रॉपर आवाज़ भी आ चुका है। दोस्तों एक भी डिस्टर्बेंस नहीं है। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।